दिल्ली पुलिस ने सोशल मीडिया साइट्स वाटसैप हैक कर ठगी करने वाले गिरों का भंडा फोड करते हुए दो नाइजीरिया इनागरिकों को गिरफतार किया है पकड़े गए आरूपी किसी भी शक्स का वाटसैप हैक कर उसकी प्रोफाइल फोटो का इस्तमाल कर उनके दोस्तों और रिष्टदारों को मैसेज भेजते और किसी ना किसी बहाने से उनके अकाउंट में पैसे भेजने को कहते जहांसे में आकर कई लोगों ने इनके अकाउंट में पैसे भी ट्रांसफर कर दिये थे इस तरीके से उनों ने रोड ट्रांसपोर्ट एंड हाईवे डिपार्टमेंट के अधिकारी का वाटसैप हैक कर उनके जानकारों से 75,000 रुपे की ठगी की थी ठगी की शिकायत मिलने पर पुलिस ने टेकनिकल सर्विलांस के अधार पर आरूपियों की लोकेशन पता की और उत्तम नगर इलाके में धर्द बोचा पुलिस ने के कबजे से ठगी में इस्तमाल दो लैपटॉप, एक पासपोर्ट सहित, एक सिम कार्ट भी बरामत कर लिया है